हेलो एवरीवन, मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है आपको 100% क्वालिटी एंड फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक, इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से हैं, UP board, Rajasthan board, MP board या कोई भी स्टेट बोर्ड से हैं तो यहाँ पर आप लोग आके पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस, जिसकी मदद से आप लोग बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। बच्चों यहाँ पर आप लोगों को E-Notes और ई बुक्स भी मिलती हैं, तो वहां पर आप लोग अवेल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। किशोर सर, आज के इस लेक्चर में आप लोग हमारे लिए क्या लेके आए? बच्चों आज के इस लेक्चर में मैं लेके आया हूं class 10th का मैथमेटिक्स का रियल नंबर, जो कि आपका चैप्टर नंबर 1 है, उसके हम लोग बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। मतलब सर 15 क्वेश्चंस टोटल होने वाले हैं यहां पर। अब सर उन 15 क्वेश्चंस की क्या स्ट्रेटेजी है? मतलब सर क्या यहां पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लिए जाएंगे या सर मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो बहुत इंपॉर्टेंट वाली क्वेश्चन है? अब आप लोग खुद सोचिए जरा कि कैसे क्वेश्चंस यहां पर लिए गए होंगे। साथ ही साथ अगर हम लोग छोटे से रिकैप की बात करें तो थोड़ा सा भैया अपने को रिकैप तो करना पड़ेगा सारी चीजें। नहीं सर अब रिकैप नहीं, अब सीधा क्वेश्चंस में उतरते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चंस पे उतरे क्या सीधा? रिकैप की तो वैसे भी कोई जरूरत मेरे हिसाब से लग नहीं रही है, सारी चीजें सॉर्टेड है। इससे पहले अपन लोगों ने एमसीक्यूज देख लिया, तो एमसीक्यूज वाला सेशन भी बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया है ना। चलो अब हम लोग आगे की ओर बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सर पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? बोल रहा है सर अगर ए और बी आपके दो को प्राइम नंबर है। अच्छा सर को प्राइम नंबर क्या होते हैं, बात कर लेते हैं अभी। तो ए क्यूब और बी क्यूब क्या होंगे? ये क्वेश्चन नंबर 1 है जो कि CBSE टर्म 1 स्टैंडर्ड 2021 में आया है, है ना, ठीक है। अब बात को बहुत ज्यादा ध्यान से और गौर से समझना। मैंने बोला मेरे पास एक rational number है, बोले ठीक है सर, सर कौन सा rational number है? तो मैंने उनको बोला 21/28। और मैंने आप लोगों को एक बात बताई कि दुनिया का कोई भी rational number है, दुनिया का कोई भी rational number है, जब आप लोग उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखोगे, जब आप लोग उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखोगे, मतलब सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा दो नंबर जो को प्राइम होंगे। मतलब को प्राइम नंबर कौन से नंबर होते हैं? जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना हो, 1 हो। ऐसे पेयर ऑफ नंबर को को प्राइम नंबर बोला जाता है जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना हो बेटा, 1 हो। मतलब क्या सर? मतलब सर अगर मैं एचसीएफ फाइंड करूंगा 3 और 4 को, तो क्या वो मुझे वन देगा? अरे बिल्कुल देगा। थ्री और फोर का आप लोग हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करोगे तो वो कितना आएगा बच्चों? वन आएगा। ठीक है सर, को प्राइम नंबर की बात तो हमें बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गई, लेकिन सर यहां पर बोल रहे हैं ए और बी अगर को प्राइम नंबर है तो ए क्यूब और बी क्यूब क्या होगा? अब इसको हमें करने का एक तरीका है कि आप ए की जगह पे एक को प्राइम नंबर मान लो, मैं बोल रहा हूं टू और एक नंबर में ले रहा हूं थ्री। क्यों लिए मैंने ऐसे नंबर, क्यों लिए मैंने ऐसे नंबर? ऐसे नंबर लेने का कारण क्या है? क्योंकि जब बच्चों मैं एचसीएफ फाइंड करूंगा ना टू का और थ्री का, तो मुझे मिलेगा वन, है ना, यही मिलेगा। ठीक है, अब मैं देखता हूं ए क्यूब और बी क्यूब कितना आएगा। बच्चों अगर मैं ए क्यूब फाइंड करूंगा तो वो आ जाएगा एट, टू का क्यूब एट, और अगर मैं बी क्यूब फाइंड करूंगा तो वो कितना आ जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। अब अगर मैं यहां पर एचसीएफ फाइंड करूं, वैसे तो मुझे बोला नहीं है पर मैं एक बार देख लेता हूं ना यार निकाल के ए क्यूब और बी क्यूब का। तो ए क्यूब और बी क्यूब का जब मैं एचसीएफ फाइंड करूंगा तो मेरे को कितना आएगा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इनका? सर देखो एट तो क्या देगा आपको प्राइम फैक्टर में two into two into two, और सर ट्वेंटी सेवन क्या देगा आपको प्राइम फैक्टर में थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री। मतलब सर अल्टीमेटली फिर से आपको एचसीएफ कितना ही मिलेगा, फिर से आपको एचसीएफ कितना ही मिलेगा सर, फिर से आपको एचसीएफ वन ही मिलेगा, है ना। इसका मतलब क्या है कि अगर आपका ए और बी को प्राइम नंबर है जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बना है, तो आपका ए क्यूब और बी क्यूब भी कैसे ही नंबर होंगे, को प्राइम नंबर होंगे। क्यों? क्योंकि उनका एचसीएफ भी तो कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो उस हिसाब से आपका आंसर क्या होना चाहिए भैया, co prime number, not co prime नहीं, इवन नंबर। अरे इवन कहां से होगा यार, है ना, ट्वेंटी सेवन को देख लो। ऑड नंबर, अगर ऑड है तो इवन है, है ना, दोनों नंबर मिल सकते हैं। तो ये चीज क्लियर हो गई क्या? बहुत ही बढ़िया तरीके से, बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लियर हो गई। ऐसे मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हट जाता हूं। हो गया, आगे बढ़ सकते हैं क्या? चलो आगे बढ़ते हैं। अब सर क्या है, बोले सर एचसीएफ और एलसीएम किसका? सर ट्वेल्व का, ट्वेंटी वन और फिफ्टीन का क्या होगा? सर CBSE टर्म वन स्टैंडर्ड ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आया हुआ है, है ना, ठीक है। तो निकाले क्या, कैसे निकालना है अपने को? सर वही मेथड है अपना, एक प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, उसी से अपना लेते हैं। चलो भैया प्राइम फैक्टराइजेशन से पहले ट्वेल्व को देख लेते हैं, तो टू सिक्स जा, टू थ्री जा और थ्री वन जा। फिर उसके बाद हम लोग ट्वेंटी वन को देख लेते हैं, ठीक है, थ्री सेवन जा और सेवन वन जा। फिर उसके बाद हम लोग फिफ्टीन को देख लेते हैं, थ्री फाइव जा और फाइव वन जा।
आसान है, two six two three, three seven seven one, three five five one. अब हम लोग प्राइम फैक्टर्स लिखते हैं एक एक करके। प्राइम फैक्टर्स ऑफ किसका भैया मेरा 12 का क्या आया सर, 2 का स्क्वायर इंटू 3, ठीक है सर। प्राइम फैक्टर्स ऑफ क्या मेरा 21, वो कितना आया 3 into seven. Sir prime factors of क्या मेरा 15, 3 इंटू 5। अच्छा सर, सर कमी को भी पूरा करना है। मैंने बोला कैसी कमी? बोले सर यहां पर 2 है पर यहां पर और यहां पर नहीं है, तो मैंने बोला लगा देते ना 2 टू द पावर 0, और यहां पर भी लगा दिया 2 टू द पावर 0। बोले सर ठीक है 3 ऊपर है, यहां पर भी है, यहां पर भी है, कोई दिक्कत नहीं है सर 3 की, लेकिन सर 7 सिर्फ यहां पर है, यहां पर और यहां पर नहीं है। मैंने बोला लगा देते हैं ना 7 टू द पावर 0 और 7 टू द पावर 0। बोले सर लेकिन एक चीज की कमी भी अभी भी खल रही है। बोले क्या? बोले सर 5 यहां पर है लेकिन यहां पर और यहां पर नहीं है। मैंने बोला लगा दो भैया 5 भी, जल्दी जल्दी काम करते हैं। मैंने बोला सर अब तो अपन लोग आराम से एचसीएफ और एलसीएम ले सकते हैं। कैसे? अगर हम लोग बात करें एचसीएफ की तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 12, 21 और 15 का देख रहे हैं। 12, 21 और किसका? 15 का। क्या आ रहा है? एच का मतलब होता है हाईएस्ट, पर अपने को क्या सोचना है? लोएस्ट। अब लोएस्ट में अब पावर्स लोएस्ट देखते हैं कहां कहां पर है। 2 की पावर लोएस्ट यहां पर मिली, 3 की पावर लोएस्ट, सर 3 की पावर लोएस्ट तो तीनों ही जगह पे कहीं की भी एक कंसीडर कर लेते हैं। सर 7 की पावर लोएस्ट यहां पर है, सर 5 की पावर लोएस्ट यहां पर है। तो क्या आ जाएगा आपके पास, जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा? वो ये आएगा कि भैया 3 इंटू सेवन की पावर 0, 5 की पावर 0, 2 की पावर 0, है ना, 1 1 1 कितना आ जाएगा टोटल आपके पास एचसीएफ 3। लेकिन सर अभी भी एक चीज बाकी है। मैंने बोला क्या? बोले सर एलसीएम। मैंने बोला वो भी निकाल लेते हैं, 12, 21 और 15 का, 12, 21 और 15 का। देखो सर एल का मतलब होता है लोएस्ट, पर सोचना क्या है सर अपने को हाईएस्ट। अब सर टू की पावर हाईएस्ट यहां पर है, यहां पर है या यहां पर है? मैंने बोला सर यहां पर है। बोले सर थ्री की पावर हाईएस्ट कहां पर है? यहां पर है, यहां पर है, यहां पर है। मैंने बोला यहां पर है, क्योंकि तीनों ही सेम है, एक को कंसिडर करना पड़ेगा। ठीक है सर टू हो गया, थ्री हो गया, सर फाइव, सर फाइव यहां पर हाईएस्ट है, यहां पर हाईएस्ट है या फिर यहां पर हाईएस्ट है? सर यहां पर हाईएस्ट है। सर सेवन यहां पर हाईएस्ट है, यहां पर हाईएस्ट है या फिर यहां पर? बोले यहां पर हाईएस्ट है। तो ये रेड वाले क्या हो गए हमारे एलसीएम हो गए। लिख ले सर टू का square into three into five into seven, है ना? क्लियर हो गया इतना बढ़िया तरीके से। मल्टीप्लाई करें, चलो टू का स्क्वायर फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, सिक्सटी इंटू सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर ट्वेंटी। तो एलसीएम और एचसीएफ अपने को बोल रहा है पहले एचसीएफ, तो एचसीएफ और एलसीएम मतलब पहले एचसीएफ और एलसीएम कितना आ रहा है थ्री और HCF and LCM of 12, 21 and 15 are 3 and 420। Clear हो रहा है? क्लियर हो रहा है? मतलब कौन सा ऑप्शन सही है सर? थ्री और 420। अच्छा 420 और थ्री भी है, लेकिन पहले नाम है एचसीएफ का, तो पहले अपन किसका देंगे? एचसीएफ का, बाद में किसका देंगे? एलसीएम का। क्लियर हो रहा है? क्लियर हो रहा है सर, बढ़िया तरीके से, है ना? ठीक है, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो भाई। हो गया, हो गया, देख लो देख लो देख लो देख लो, ठीक है। चलो बढ़ाए, आगे बढ़ाए, आगे बढ़ा लें क्या? आगे बढ़ा लीजिए सर। तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। कब का है सर? CBSE 2019 का है। ठीक है, क्या बोल रहा है सर क्वेश्चन? क्वेश्चन बोल रहा है सर कि the LCM of smallest two digit composite number. हाँ सर, सर स्मॉलेस्ट होना चाहिए मतलब छोटा होना चाहिए और दो डिजिट का कंपोजिट नंबर होना चाहिए। सर छोटा होना चाहिए और दो डिजिट का कंपोजिट नंबर होना चाहिए और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर इज, भैया यहां पर smallest two digit composite number है और यहां पर स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर है। अब आपको बातें समझाता हूं भैया। एलसीएम मांग रहा है तो पहले किसका smallest two digit composite number, तो सबसे पहले ये तो देखो कि smallest two digit composite number कौन होता है।
स्मॉलेस्ट में टू डिजिट कंपोजिट नंबर कौन सा होता है बताओ सर। टू डिजिट नंबर की शुरुआत ही कहां से होती है? टेन से होती है। और सर टेन क्या मेरा एक कंपोजिट नंबर है? चेक करता हूं सर। सर टेन के फैक्टर्स की अगर मैं बात करूं तो सर उसका फैक्टर वन होता है, होता है सर। सर उसका फैक्टर टेन खुद होता है, होता है। लेकिन सर उसके अलावा भी वो टू और फाइव के टेबल में आता है। सर पक्की बात है, पक्की बात है सर, वन और वो नंबर इटसेल्फ के अलावा भी उसके दो फैक्टर्स हैं, टू और फाइव। तो सर उस हिसाब से मैं क्या बोल सकता हूं कि सबसे छोटा टू डिजिट का कंपोजिट नंबर मेरा कौन है? टेन है। ठीक है, तो इसकी बात तो निपट गई। अब आते हैं इसमें स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर। वाह, अब इसको स्मॉलेस्ट में कंपोजिट नंबर चाहिए तो भैया ये तो हाँ, हमारे यही आदमी बता देंगे। बताओ भैया इनको, बताओ जरा कि स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होता है। बहुत बढ़िया, क्यों नहीं बता पाओगे यार? अगर अपन ने मेहनत करी है तो इनको क्यों नहीं बता पाएंगे अपन कि सबसे छोटा कंपोजिट नंबर कौन है? फोर है। ठीक है, अब उसका क्या मांग रहा है वो अपन से? उसका मांग रहा है वो अपन से एलसीएम। मतलब एलसीएम किस किस का निकालना है अपने को? टेन का और फोर का। प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल लेंगे, चलो प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल लेते हैं। तो टेन का और फोर का प्राइम फैक्टर्स फाइंड करते हैं। टू फाइव जा, फाइव वन जा, टू टू जा और टू वन जा। सर टेन के प्राइम फैक्टर्स क्या क्या आ गए? टेन के प्राइम फैक्टर्स क्या क्या आ गए? प्राइम फैक्टर्स ऑफ टेन क्या है हमारे पास? सर टू और फाइव। ठीक है सर, प्राइम फैक्टर फोर के क्या क्या है देख लेते हैं। सर टू का स्क्वायर है ना, ठीक है। अब सर कमी को पूरा करना पड़ेगा। सर टू ऊपर है, टू नीचे, सर फाइव ऊपर है पर फाइव नीचे नहीं है, लो लगा दिया। ठीक है सर। सर एलसीएम देना है ना, देते हैं सर। सर यहां देते हैं, मैंने बोला दे दो। एलसीएम सर किसका देना है अपने को? टेन और फोर का। सर एल का मतलब लोएस्ट, पर सोचना है हाईएस्ट। हाईएस्ट क्या सर? कि टू की पावर हाईएस्ट कहां पर है? बोले सर यहां पर है। और फाइव की पावर हाईएस्ट कहां पर है? बोले सर यहां पर है।
तो क्या हो जाएगा सर? हो जाएगा टू का स्क्वायर इंटू फाइव, मतलब सर फोर इंटू फाइव, मतलब सर ट्वेंटी, मतलब क्या ट्वेंटी सर, ट्वेंटी इसका करेक्ट ऑप्शन है। सीधा सिंपल क्वेश्चन पूछता है, सीधा सिंपल क्वेश्चन, बताओ कितना आसान था, बढ़िया था, भयंकर तरीके का। डर गए क्वेश्चन देख के। अरे क्यों डरेंगे सर, ये तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही कह सकते हैं बहुत ही ज्यादा आसान है, थोड़ा और लाओ ना सर लेवल अप करके। मैंने बोला रुक जाओ अभी आगे बढ़ते हैं तब पता चलेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया, देख लो एक बार अच्छे तरीके से, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया, चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगला सवाल आपकी telephone screen, phone screen, laptop screen, LED पे देख रहे हो तो एलईडी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। कब आया सर? CBSE टर्म वन स्टैंडर्ड 2021 में। क्या बोल रहा है? बोल रहा है sir the LCM of two number is 2400। दो नंबर का एलसीएम 2400 है। Which of the following can not be their HCF? अब इनमें से कौन सा इनका एचसीएफ नहीं होगा? अब मैं बताऊं अगर आपको, अगर इन नंबरों में से इनका कोई अगर एचसीएफ नहीं है तो वो नंबर नहीं होगा जो इस 2400 को डिवाइड नहीं कर पा रहा। फिर से ध्यान से समझना, इन नंबरों में से जो 2400 को डिवाइड कर दे वो उसका एचसीएफ है, और इन नंबरों में से जो 2400 को डिवाइड ना कर पाए वो उनका एचसीएफ नहीं है। एक एक नंबर करके चेक कर ले, कर लेते हैं। 2400 और 300 भैया डिवाइड होते हैं क्या? क्यों नहीं होते? कंप्लीटली डिविजिबल है, मतलब ये तो है, ये तो है, ये तो इसका एचसीएफ हो सकता है। अब बात करें 400 की, तो 400 डिवाइड करके देखते हैं, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, ये भी कंप्लीटली डिविजिबल है, ये भी हो सकता है। 500 करके देखते हैं, 2400 डिवाइडेड बाय 500, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव होता है, मतलब ये पॉइंट्स में देगा, मतलब इसका करेक्ट ऑप्शन यही है, क्योंकि 500 एक ऐसा नंबर है जो 2400 को डिवाइड नहीं कर पा रहा है। मतलब सर 600 कर देगा क्या? आ जाओ भाई, 2400 Divided by six hundred, six four जा ट्वेंटी फोर कर रहा है, मतलब ये भी कर रहा है। तो ये तीनों इसके एचसीएफ हो सकते हैं, पर ये जो नंबर है ना ये इसका एचसीएफ नहीं हो पाएगा। रीजन मैंने बता दिया क्यों, क्योंकि ये एक ऐसा नंबर है जो इस 2400 को डिवाइड नहीं कर पा रहा है। ठीक है, बात क्लियर हो गई है ना। घिस के दिमाग को पता लगा लिया कि 500 ही एक ऐसा इसका ऑप्शन नजर आ रहा है क्योंकि वो 2400 को डिवाइड नहीं कर पाएगा। पक्का आगे बढ़ ले। तो फोर्थ क्वेश्चन भी ऐसे हम लोगों ने बड़े ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या बोल रहा है सर? अब आगे बोल रहा है सर रेशियो एलसीएम और एचसीएफ का of the least composite number और least prime number. Sir least का क्या मतलब है? अरे सबसे छोटा, सबसे छोटा उनका रेशियो देना है। किस किस का रेशियो देना है? रेशियो एलसीएम का और एचसीएफ का देना है अपने को। क्या क्या बोल रहा है वो? वो बोल रहा है भैया लीस्ट कंपोजिट नंबर और लीस्ट प्राइम नंबर। तो यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं। यहां पर अगर मैं लिखूं बेटा लीस्ट कंपोजिट नंबर मतलब सबसे छोटा कंपोजिट नंबर, सबसे छोटा कंपोजिट नंबर कौन? बोले सर फोर। सर सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन? सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन? बोले सर टू। अब सर फोर और टू का एलसीएम निकालते हैं, एलसीएम ऑफ फोर और टू देखते कितना आता है। देखो प्राइम फैक्टराइजेशन से ही निकालना है तो भी बात ठीक है। टू टू जा टू वन जा टू वन जा, ठीक है। तो प्राइम फैक्टर्स ऑफ फोर क्या क्या आ गया? टू का square. Prime factor of two क्या आ गया? Two into one into one लगा दो। एलसीएम कितना आ गया सर? एल का मतलब लोएस्ट, पर सोचना क्या है? हाईएस्ट। सर हाईएस्ट पावर तो दोनों की टू की यहीं दिख रही है और वन को भी ले सकते हैं सर, तो टू का स्क्वायर मतलब फोर। सर एचसीएफ की बात कर लेते हैं, किसका सर? फोर और टू का। सर एच का मतलब होता है हाईएस्ट, पर सोचना क्या है सर अपने को? लोएस्ट, है ना। तो लोएस्ट में जब सोचेंगे तो लोएस्ट आएगा यहां पर टू। अब सर क्या बोल रहा है सर? रेशियो बोल रहा था एलसीएम और एचसीएफ का, मतलब सर एलसीएम ऑफ फोर और टू अपॉन एचसीएफ ऑफ फोर और टू। भैया यही नहीं होते रेशियो, यही तो होते रेशियो। रेशियो एलसीएम और एचसीएफ का मांग रहा है ना, एलसीएम और एचसीएफ का। एलसीएम आया फोर, एचसीएफ आया टू, तो फोर बाय टू मतलब टू बाय वन, और रेशियो में लिख दूँ तो टू रेशियो वन। कितना आसान सर, कितना आसान क्वेश्चन है, कितना आसान, बढ़िया question sir. Sir one ratio two, two ratio one, one ratio one, one ratio three, two ratio one, आसान, बढ़िया, बेहतरीन लगाना। यही आया था, यही आया था और यही पूछा था। तो ऐसे हम लोगों ने अपने पाँच क्वेश्चंस को कवर अप कर लिया। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो तो आगे बढ़े। ले लिया, आगे बढ़ सकते हैं क्या? बिल्कुल बढ़ सकते हो किशोर सर। मजा आ रहा है सर, मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है सर, बहुत ज्यादा मजा आ रहा है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है? The exponent of five in the prime factorization of three seven five zero is. मतलब सर सबसे पहले अपने को करना क्या है? सर अपने को एक्सपोनेंट बताना है फाइव का, मतलब फाइव की पावर बतानी है। सर एक्सपोनेंट ऑफ फाइव का मतलब फाइव की पावर किसमें sir? Prime factorization of three seven five zero. मतलब सर पहले हम लोग क्या करेंगे, थ्री सेवन फाइव जीरो के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। थ्री सेवन फाइव जीरो के प्राइम फैक्टर्स निकल जाने के बाद जब हम लोग फाइव की पावर को लिखेंगे ना, तो फाइव की पावर कितनी आ रही है वो बताना है, क्योंकि वही तो उसका एक्सपोनेंट है। भैया एक्सपोनेंट बोल दो, पावर बोल दो, इंडाइसेस बोल दो, डिग्री बोल दो, बात तो एक ही है, फाइव की ही बतानी है, बता देंगे सर, थ्री ए फोर ए फाइव ए सिक्स ए जो भी। चलो सबसे पहला काम समझ गए कि क्या करना है, थ्री सेवन फाइव जीरो का प्राइम फैक्टर फाइंड करना है। ये रहा सर थ्री सेवन फाइव जीरो, करें चलो टू से जाता है सर, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, टू सेवन जा फोर्टीन और टू फाइव जा टेन। क्लियर हो रहा है पक्का? बढ़िया तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, बिल्कुल बढ़ सकते हैं सर। सर टू वन जा टू चला गया, वन इधर चला गया, टू एट जा सिक्सटीन, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन। अब सर ये किससे जाएगा? हाँ टू से तो नहीं जा रहा, मैंने बोला थ्री से जाएगा। थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। सर अब ये कैसे जाएगा? मैंने बोला फाइव से जाएगा। सर फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। सर फिर से फाइव से जाता हुआ नजर आ रहा है। सर फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। सर फिर, फिर से फाइव से नजर आ रहा है ये जाता हुआ, है ना। फोर का के लिए लिख रहे हैं भैया हम, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव ना, और फाइव वन जा फाइव। तो सर यहां पर prime factor of three seven five zero अगर लिखा जाए, prime factors of Three seven five zero. क्या आ रहा है sir? Sir two into three, five की पावर सर कितनी आ रही है? फोर। तो यही तो वो पूछ रहा था कि एक्सपोनेंट बताना है फाइव का in the prime factorization of this, कितनी आ रही है सर? फोर आ रही है। यही क्या है? यही इसका एक्सपोनेंट है सर, ठीक है ना। आसान था, आसान था बस। कब पूछा गया है sir? Sir CBSE term one sample question paper का है सर 2021 में। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, ले लिया, आगे बढ़े। चलो अब क्या क्वेश्चन है सर? सेवेंथ क्वेश्चन है। The sum, the sum of exponent of prime factor in the prime factorization of 196 is. Sum करना है एक्सपोनेंट का, किसके? प्राइम फैक्टर्स के। जो प्राइम फैक्टर्स हमको मिलेंगे किसमें? 196 के फैक्टराइजेशन में। करें क्या? करें, कर लेते हैं सर। चलो आप लोग एक बार वीडियो पॉज करके ट्राई करो, आप लोग एक बार वीडियो पॉज करके ट्राई करो भाई। CBSE 2023 में आया हुआ है, कर रहे हो ना, बन रहा है, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। चलो अब अपन समझते हैं, फिर से क्वेश्चन पड़ गया सर, सम बताना है एक्सपोनेंट्स का of prime factor in the prime factorization of 196। निकाल लेते हैं ना सर 196 का प्राइम फैक्टराइजेशन, 196 का प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लेते हैं सर। टू नाइन जा एटीन और टू एट जा सिक्सटीन, यही आएगा, यही आएगा सर। सर टू फोर जा एट और सर टू नाइन जा एटीन, सर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन वन जा सेवन। मतलब सर 196 के अगर प्राइम फैक्टर्स को लिखा जाए, प्राइम फैक्टर्स ऑफ 196, तो वो कितने आएँगे? तो वो आएँगे भैया टू का स्क्वायर इंटू सेवन का स्क्वायर। अब बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, उसने बोला था सम ऑफ एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट का सम किसके? प्राइम फैक्टर्स के। प्राइम फैक्टर आ रहा है टू और सेवन, इनके जो एक्सपोनेंट आ रहे हैं वो आ रहा है टू और टू, इनका सम कितना होगा भैया? कितना होगा सम ऑफ एक्सपोनेंट? यहां पर लिखो सम ऑफ एक्सपोनेंट कितना होगा? टू प्लस टू मतलब four. Option B is correct. खत्म, खत्म क्वेश्चन। सेवन था सर, अभी कहां से खत्म, अभी तो और है। कब आया था? मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है सर। अगर ऐसे ही आसान क्वेश्चन आ रहे हैं तो तो सर बहुत ज्यादा मजा आ रहा है, है ना? पक्का ना? ठीक है, चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। ठीक है, आगे बढ़ ले। चलो सर आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या है सर क्वेश्चन? सर अब क्वेश्चन हो गया very short answer type question, CBSE 2020 का क्वेश्चन है सर। क्या बोल रहा है? बोल रहा है सर एलसीएम दो नंबर का 182 है। ध्यान से समझना, एलसीएम दो नंबर का 182 है, उनका एचसीएफ 13 है। एलसीएम कोई भी दो नंबर होंगे वो 182 है और एचसीएफ वही दो नंबर का 13 है, तो उनमें से एक नंबर आपका 26 है, उनमें से एक नंबर आपका 26 है, दूसरा नंबर क्या होगा? दूसरा नंबर क्या होगा? अब अपन लोग क्या बोल रहे हैं भैया? अब अपन लोग बोल रहे हैं let the other number be A बोल दो, let the other number be A, और एक जो नंबर ऑलरेडी गिवन है उसको बी बोल दो। बी अपने को कितना दिया है? 26 दिया है, है ना, 26 दिया है। एलसीएम ए और बी का, जिसमें कि ए तो मालूम नहीं है पर बी मालूम है, इन दोनों का एलसीएम 182 दिया है और एचसीएफ ए का और आपका किसका है? 26 का, क्योंकि दूसरा नंबर 26 होगा, वो अपने को कितना दिया है? 13 दिया है। तो अपने को क्या बताना है? अपने को बताना है ए कितना होगा। अब उस हिसाब से अगर मैं बात करूं, आप लोग ये चीज जानते हो कि एलसीएम ए और 26 का और इनटू एचसीएफ ए और 26 का कितना होगा भैया? ए और 26 होगा। सर ये क्या है? मैंने बोला ठीक है भैया, आप लोगों को याद होगा हम लोगों ने एक काम किया था। क्या कह रहा था सर? सर हम लोगों ने तो ऐसे बहुत काम किए सर, अच्छे अच्छे सर, बहुत सारे क्वेश्चन देख लिए सर अभी तक। मतलब सर वही बोल रहे हो क्या काम? मैंने बोला नहीं। आपको मैं एक स्टेटमेंट के फॉर्मेट में एक चीज बताता हूं। Let A and B be two positive integer. ये मतलब इस क्वेश्चन से अलग चीज है थोड़ी सी, ये स्टेटमेंट फॉर्मेट में मैं कुछ अलग लिख रहा हूं, कुछ अलग समझाना चाह रहा हूं। ये क्वेश्चन से लिंक्ड तो है, ये क्वेश्चन से ये लिंक तो है, पर अभी थोड़ी देर के लिए इसको एक अलग पार्ट समझो। ए और बी आपका दो पॉजिटिव इंटीजर है, तो अब अगर मैं बोलूं कि एलसीएम ए और बी का और एचसीएफ ए और बी का बराबर होगा product of two number, LCM A और बी का इंटू एचसीएफ ए और बी का बराबर होगा प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, है ना। ये चीज याद है क्या कुछ ना कुछ? हाँ सर ये चीज याद है, तो वही तो चीज मैं कर रहा हूं। अब आपके पास क्या था, एलसीएम था दो नंबर का, वो दो नंबर कौन थे हमें नहीं मालूम, हमें नहीं मालूम वो दो नंबर कौन थे। एलसीएम 182 था, लिख दिया। एचसीएफ 13 था, लिख दिया। बाद में पता चला कि उनमें से एक नंबर तो 26 है, तो हम लोगों ने दूसरा नंबर फाइंड करना है, हम लोगों को दूसरा नंबर फाइंड करना है। तो किशोर सर ने क्या करा, let the other number be A, दूसरे नंबर को क्या मान लिया, ए मान लिया, और एक जो हमको नंबर गिवन है उसको मैंने क्या बोल दिया, बी बोल दिया। अब ए तो अपने पास एक नंबर, बी अपने पास 26 दूसरा नंबर, और दोनों नंबर का एलसीएम कितना है 182, दोनों नंबर का एलसीएम कितना है 182, दोनों नंबर का एचसीएफ कितना है 13। फॉर्मूला लगा दिया कि एलसीएम दोनों नंबर का इंटू एचसीएफ दोनों नंबर का बराबर वही दो नंबर का प्रोडक्ट, ठीक है। एलसीएम दो नंबर का कितना है भैया अपने पास 182 इंटू एचसीएफ कितना है सर अपने पास 13 is equals to A into 26। Sir A की वैल्यू क्या होगी, ए की वैल्यू क्या होगी, पहले इतना एक बार नोट कर लो, इतना एक बार देख लिया क्या, इतने को हटा दिया जाए, बिल्कुल हटा दिया जाए। अब आ जाओ यहां पर, ए की वैल्यू क्या होगी जब 26 को डिवाइड में भेज दूंगा तो, है ना। चलो 26 को डिवाइड में भेजते हैं, 182 इंटू 13 डिवाइडेड बाय 26, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, ए आ जाएगा। अब ध्यान से समझना, 13 टू जा 26, 2 से काटो 2 नाइन जा 18 और 2 वन जा 2, ए कितना आ गया हमारे पास 91।
क्लियर हो रहा है? क्लियर हो रहा है? बढ़िया क्वेश्चन है, पक्का। जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट लो। ले लिया भैया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे हमारे पास क्या है? अब आगे हमारे पास क्या है? Write the number of zeros in the end of a number जिसका प्राइम फैक्टराइजेशन ये है। कब आया है? CBSE 2019 में, है ना। सारे आप क्वेश्चन समझ पा रहे हो कि कैसे क्वेश्चन है, सारे के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। ठीक है सर, ये वाला क्वेश्चन ना लेकिन थोड़ा अजीब लग रहा है। मैंने बोला क्यों? बोले सर ये देखो ना सर क्या बोल रहा है, सर नंबर ऑफ जीरोस मांग रहा है in the end of a number जिसका प्राइम फैक्टराइजेशन ये, कैसे दे पाएंगे सर? मैंने बोला ठीक है, आप लोगों को एक चीज बताई थी किशोर सर ने। बोले सर याद करते हैं क्योंकि किशोर सर ने तो बहुत सारी चीजें बताई हैं, एलसीएम एचसीएफ का ट्रिक बताया, कंपोजिट नंबर बताया, को प्राइम नंबर बताया, ढेरों सारी चीजें बताई, ढेरों सारी चीजें याद है। आप कौन सी चीज पूछ रहे हो वो बताओ। मैंने बोला भैया आप लोगों को याद है हम लोगों ने क्वेश्चन किया था four to the power N का और एक क्वेश्चन किया था six to the power N का। उन दोनों में क्या देखा था? उन दोनों में यह देखा था कि कोई भी नंबर अगर जीरो से एंड होगा तो उसके पास क्या होना चाहिए? सर बस बस सर अब आप शांत रहिए और आप सुनिए। मैंने बोला ठीक है शांत रहता हूं, सुना। बोले सर कोई भी नंबर जो जीरो से एंड होगा सर उसके पास टू और फाइव उसके प्राइम फैक्टर्स होने चाहिए। और सर हमने उसमें लिखा था फोर में, four to the power N में, कि यहां पर भैया four to the power N को टू इंटू टू लिख सकते हैं, मतलब टू ही अवेलेबल है, फाइव अवेलेबल नहीं है, तो वो नंबर जीरो से एंड नहीं हो पाएगा। Same to same sir six to the power N में भी वही काम किया था कि वो नंबर जो आपका जीरो से एंड होगा उसके पास टू और फाइव प्राइम फैक्टर्स होने चाहिए, पर सर सिक्स के पास टू और थ्री था प्राइम फैक्टर्स में, फाइव अवेलेबल नहीं था, इसलिए हम लोगों ने क्या बोल दिया कि वो नंबर आपका जीरो से एंड नहीं होगा। ठीक है, बहुत शानदार काम कर रहे हो, बहुत बढ़िया। आप लोगों के लिए मैं भी तालियां बजाता हूं, आप लोग भी अपने घर में बैठ के तालियां बजाओ अपने लिए, क्योंकि बहुत बढ़िया कर रहे हो आप लोग, बहुत शानदार। ऐसे ही करते रहोगे ना भाई, मजा आएगा, मजा आएगा। और एक दिन अपन लोग एग्जाम में फोड़ देंगे, एक दिन क्या जितने दिन भी अपने एग्जाम होंगे फोड़ देंगे। ठीक है सर। सर थोड़ा सा और चीज बताओगे क्या? मैंने बोला क्या? मैंने बोला सर एक बार और बता दो कि वो जो नंबर जीरो से एंड होगा उसके प्राइम फैक्टर क्या क्या होंगे। मैंने बोला सुनो, मान लो जैसे टेन है, टेन आपका जीरो से एंड होता है। अब अगर ये जीरो से एंड हो रहा है तो इसके पास क्या क्या होना चाहिए भैया?
टू और फाइव। जरूरी है क्या सर टू और फाइव होना चाहिए? मैंने बोला जरूरी नहीं है, तुम लोग खुद इसके प्राइम फैक्टर्स निकाल के देखो, प्राइम फैक्टर्स निकाल के देखो टेन के, क्योंकि टेन एक कंपोजिट नंबर है तो उसके प्राइम फैक्टर क्या करोगे जब जब आप लोग निकालोगे तो क्या करोगे? चलो आज हम लोग ना बिना पेन बिना इमेजिनरी पढ़ते हैं। एक लाइन खींचोगे, ऐसे लिखोगे, लिखोगे भैया ten two five five one, prime factors यही आएंगे टू और फाइव, ठीक है। ट्वेंटी की बात कर लो, ट्वेंटी की बात कर लो sir, two into two four five जा ट्वेंटी, मतलब फिर से टू और फाइव आया। थर्टी की बात कर लो सर, थर्टी की बात करो, मैंने बोला क्या करूं थर्टी में, बोले sir two into three into five, sir फिर से टू और फाइव आया। मतलब सर एक चीज समझ में आ रही है। मैंने बोला क्या? मैंने बोला भैया अभी रुको और चीज देखो, अगर आप लोगों को हंड्रेड लिखना है तो हंड्रेड के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करो। ले सर ठीक है, हंड्रेड के फाइंड करके देखते हैं। सर टू फाइव जा टेन, जीरो का zero, sir two twenty five, sir five five, sir five one. मैंने बोला हंड्रेड के फाइंड करने के बाद एक काम करो, थाउजेंड के फाइंड करो और फिर टेन थाउजेंड के फाइंड करो बिना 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 किसी चीज को फाइंड करे, है ना, बिना फाइंड करे आप लोग प्राइम फैक्टर्स लिखना किसके, मैंने क्या बोला, बिना फाइंड करे प्राइम फैक्टर्स लिखना किसके, इसके। एक सेकंड रुकना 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 भैया, रुकना भैया रुकना, थोड़ा सा ही बस रुकना। चलो कंटिन्यू। हंड्रेड के क्या होंगे सर, टू का स्क्वायर इंटू फाइव का स्क्वायर, टू का स्क्वायर इंटू फाइव का स्क्वायर। सर किसके निकालने, थाउजेंड के बोले ना आपने सर, टू फाइव जा टेन, दो जीरो सर, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, जीरो का जीरो सर, टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू फाइव जा टेन सर, फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा twenty five sir, five five जा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन जा फाइव सर, दो बार आ रहा सर, तीन बार आ रहे हैं दो और तीन बार आ रहे हैं पांच, मतलब sir two to the power three और फाइव टू द पावर भी थ्री। अब सर, अब सर क्या करना है, मैंने बोला आंखें बंद करो, टेन की प्राइम फैक्टर क्या है, टू की पावर वन, फाइव की पावर वन, हंड्रेड जैसे ही टेन में एक जीरो बढ़ाया, पावर देखो क्या हुई, टू की पावर टू, फाइव की पावर टू, थाउजेंड में जैसे ही एक हंड्रेड में एक जीरो बढ़ाया, थाउजेंड हो गया, टू की पावर थ्री, फाइव की पावर थ्री। सर समझ गया सर, टू की पावर फोर, फाइव की पावर फोर, सर एक जीरो और बढ़ाए क्या, एक जीरो और बढ़ाए, मैंने बोला बढ़ाओ सर, टू की पावर फाइव, फाइव की पावर फाइव। एक पता चल गया अपने को कि क्या सीक्वेंस चल रहा है, क्या सीक्वेंस चल रहा है पता चल गया। अब बात को ध्यान से समझो, कोई भी नंबर जो जीरो से एंड होगा उसके पास टू और फाइव प्राइम फैक्टर्स में होंगे, ये बात आ गई समझ में? आ गई सर। वेरी शॉर्ट में आप इतना बड़ा एक्सप्लेनेशन दे रहे हो सर, क्यों कर रहे हो आप ऐसा? क्योंकि बच्चों में आप लोगों को क्लियरिटी देना चाह रहा हूं यार कंसेप्ट्स की, क्योंकि कोई क्लियरिटी नहीं दे पाता कंसेप्ट्स की, कि कोई भी बोलेगा भैया कि नंबर ऑफ जीरो कितने हैं तो आप बोल दोगे भैया फोर, और यहां पे जितने भी मतलब फाइव टू जा टेन करके और जितने भी जीरो आएंगे लिख देंगे, लेकिन कोई भी ये नहीं बता पाएगा। कंसेप्ट की क्लियरिटी कब लोगे, कब तक रटेंगे, सीखेंगे कब? रटना नहीं है अब, रटना नहीं है, वादा कर लो कि रटना नहीं है। ये जो सामने किशोर सर खड़े ना, रटने नहीं देंगे, बिल्कुल एक एक कंसेप्ट की क्लियरिटी देंगे, बिल्कुल नहीं रटने देंगे अब, है ना। खूब रट लिया, अब नहीं रटना, अब कंसेप्ट की क्लियरिटी समझना है। लेकिन एक बात है, बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। सर नहीं क्लियर, अरे मैं बैठा हूं ना, फिर से कंसेप्ट पढ़ेंगे अपन, लेकिन क्लियरिटी के साथ, ठीक है। ये चीजें आ गई समझ में? बिल्कुल आ गई sir, thank you so much, आपने हमें इतना अच्छे से एक एक चीज की क्लियरिटी दी। मैंने बोला यही काम तो करता है Magnet Brains, यही काम तो करता है आप लोगों के लिए Magnet Brains की हाई क्वालिटी कंटेंट, वो भी फ्री में, है ना। ठीक है sir, thank you so much. और थैंक यू सो मच पूरी Magnet Brains की टीम को, जो हमारे लिए दिन रात लगी रहती है और हमारे लिए ही कंटेंट के इतनी अच्छी तरीके से इतने बढ़िया और ब्रिलियंट टीचर्स लेके आती है। ठीक है, अब ध्यान से समझना। अब आते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि write the number of zeros in the end of a number जिसका प्राइम फैक्टराइजेशन कुछ ही है। अब क्या करें सर? सर एक काम करते हैं ना, देखो बहुत ज्यादा आसान है सर, टू का स्क्वायर करते हैं फोर हो जाएगा, फाइव का क्यूब करते हैं वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर करते हैं नाइन हो जाएगा, वन टू द पावर सेवन तो वन ही रहना है, सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, देख लेंगे सर जो भी जीरो आएगा। मैंने बोला क्यों इतना लंबा काम करना, क्यों इतना लंबा काम करना, टू की पावर टू है, फाइव की पावर थ्री नहीं, फाइव की पावर भी टू लो। क्यों सर? वो इसलिए क्योंकि जो इसकी पावर होनी चाहिए वो इसकी पावर होनी चाहिए, और तब जाके हमको ये पता चलेगा कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा, इन दोनों से जो अपने को रिजल्ट ऑब्टेन्ड होगा वो कितना होगा, हंड्रेड। मतलब क्या सर? मतलब जब भी इस पूरे को सॉल्व करके कोई भी नंबर आएगा ना, उसके पीछे दो जीरोस होंगे, उसके पीछे दो जीरोस होंगे। सर मैं नहीं मानता, ठीक है भैया, ये मेरा आंसर है, ये मेरा आंसर है। अब इसकी बात कर लेते हैं। सर टू का स्क्वायर फोर, सर फाइव का क्यूब फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, सर थ्री का स्क्वायर नाइन, और सर वन की power seven one, sir twenty five to जा टू फिफ्टी, टू फिफ्टी का डबल सर हो जाएगा फाइव हंड्रेड इंटू नाइन वन जा नाइन सर, सर नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव डबल जीरो, सर दो जीरो है पीछे। सर डायरेक्टली भी तो बता सकते हैं मल्टीप्लाई करके, आपका ये मेथड क्यों करे? मैंने बोला ये मेथड आप लोगों को बस बताया गया, ये समझाया गया, इस क्वेश्चन के पीछे बड़ी मेहनत करी है, इस कंसेप्ट के पीछे बड़ी क्लियरिटी दी है। हाँ सर, मल्टीप्लाई करना मुश्किल पड़ेगा, हो सकता है कल कोई ये नंबर नहीं आए, कोई बड़ा नंबर आ जाए, तो क्या करना है सर? सर टू और फाइव की पावर को सेम करना है, टू और फाइव की पावर को सेम करके ये देखना है कि वो कितना हो रहा है, हंड्रेड हो रहा है, मतलब वो जो नंबर जो भी आएगा वो कितने डिजिट बाद कितने जीरो से एंड होगा, नंबर ऑफ जीरो कितने होंगे उसमें, टू जीरोस होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोस अगर मैं बात करूं कि वो नंबर के पीछे जीरो कितने लगेंगे, टू लगेंगे। आई बात समझ में? आई बात समझ में? हम लोगों ने यहां पर इसको वेरीफाई भी कर लिया। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं है? बहुत अच्छे से क्लियर है सर। एक एक छोटी छोटी चीज बताते हो सर आप, थैंक यू सो मच। चलो जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया, आगे की बात कर लें। ये हो गए हमारे पास कितने क्वेश्चन, नौ क्वेश्चन। अब आगे की बात करते हैं सर, आप क्वेश्चन नंबर टेन सर ट्वेंटी ट्वेंटी में आया हुआ है, ट्वेंटी ट्वेंटी में आया हुआ है सर। चलो क्या क्वेश्चन है, खुद से पढ़ो एक बार, खुद वीडियो पॉज करो और खुद एक बार करके देखो। करोगे मेरे लिए करोगे एक बार, पक्का करोगे? करो।
गिवन that HCF कोई भी दो नंबर का 45 है, अपने को एलसीएम फाइंड करना है उन्हीं दोनों नंबर का। कर लेंगे सर, आप आराम करिए। मैंने बोला आराम नहीं करूंगा, आप लोग वीडियो पॉज कर लो और वीडियो पॉज करने के बाद आंसर चेक कर लेना एक बार, सही आ रहा है तो ठीक है। चलो करो, बढ़िया मेहनत कर रहे हो भाई, बहुत शानदार मेहनत कर रहे हो आप लोग, करो। अब अपन भी इधर शुरू हो जाते हैं क्योंकि बच्चे वेट कर रहे हैं मेरे आंसर का। क्या बोल रहा है, एचसीएफ दिया है भैया 45, अपने को एलसीएम फाइंड करना है, ठीक है। तो मैं एक बात जानता हूं, क्या, कि एलसीएम ए और बी का इंटू एचसीएफ ए और बी का बराबर होगा ए इंटू बी के। पक्की बात है सर, 100% मालूम है सर, ये तो आप ही ने बताया, ठीक है। अब एलसीएम दो नंबर कौन से भैया, 135 और 225, और एचसीएफ किसका सर, वही ना 135 और 225 सर बराबर हो जाएगा वही दोनों नंबर का प्रोडक्ट, मतलब 135 इंटू 225। सर एचसीएफ 45 दिया है, मतलब सर इसकी जो वैल्यू दी है ना 45 दी है, मैंने बोला रख लेते हैं, कितना दिया है 45 इज इक्वल्स टू, इसको मल्टीप्लाई मत करना अभी, ठीक है, आगे बढ़े चलो। तो एलसीएम 135 का और 225 का क्या आ जाएगा, 135 मल्टीप्लाई बाय 225 बाय 45। एक बार हम लोग इसको क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और यहां पर अपन लोग इसको पेस्ट कर देते हैं और यहां पर अपन लोग इसका कैलकुलेशन पार्ट देख लेते हैं एक बार। तो हम लोग वहां पे डायरेक्टली क्या लिख देंगे, उसका आंसर लिख देंगे। काय से काटे सर, मैंने बोला 5 से काटो, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। इतना क्लियर हो गया क्या, पक्का। नाइन वन जा नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ये बात भी क्लियर हो गई, बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गई। सर 5 का मल्टीप्लाई करना है क्या 35 के साथ, मैंने बोला हाँ भैया। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू सेवनटीन, फाइव वन जा फाइव और सिक्स सेवेंटी फाइव। कितना आ रहा है इसका आंसर, 675। ऑप्शन नहीं था, है ना, वेरी शॉर्ट है भाई, ऑप्शन नहीं होगा। तो एलसीएम 135 का और 225 का कितना होगा हमारे पास? 675। बढ़िया तरीके से समझ, समझ में आ गया क्या? बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया क्या? पक्का? जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, ले लो, मैं साइड हटता हूं जब तक। हो गया? हो गया क्या? बढ़िया तरीके से समझ गए पार्ट को? ठीक है, ये हमारा कैलकुलेशन पार्ट था भाई, और ये आ गया हमारा आंसर। आगे बढ़ ले, बढ़ लेते हैं सर। चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 को। तो सर क्वेश्चन नंबर 11 को हम लोग कैसे करेंगे देख लीजिए एक बार। सर बोल रहा है इफ द एचसीएफ ऑफ 336 और 54 इज 6, फाइंड द एलसीएम ऑफ 336 और 54। CBSE 2019 में आया हुआ सवाल है। सर हमारे पास एक चीज हम लोगों ने पढ़ी अभी, एलसीएम ऑफ ए और बी, ठीक है, एलसीएम ऑफ ए और बी और साथ ही साथ मल्टीप्लाई अगर हम लोग करें एचसीएफ और ए और बी का, तो वो हम लोगों को क्या दे देता है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स दे देता है। सर उसी हिसाब से यहां पर एचसीएफ दिया हुआ है 6 और एलसीएम पूछ रहा है सर, ठीक है, तो मैं बोल दूंगा कि एलसीएम मेरा 336 और 54 का मल्टीप्लाई बाय एचसीएफ ऑफ 336 और 54 बराबर हो जाएगा 336 और 54 के। ठीक है सर। सर एलसीएम आपको निकालना है, एचसीएफ आपको दिया हुआ है, तो एलसीएम मुझे निकालना है ऑफ 336 एंड 54, लेकिन एचसीएफ मुझे दिया हुआ है 6 is equals to sir 336 और 54। ठीक है सर, एलसीएम ऑफ 336 और 54 बराबर 336 और 54 अपॉन 6। ठीक है सर। अब सर 6 9 से कितना हो जाएगा, 54 हो जाएगा। सर 336 मल्टीप्लाई बाय 9 करके देख लेते हैं। 336 मल्टीप्लाई बाय 9, 9 6 54, 27 32, 27 30, 3024।
कितना हो जाएगा आपके पास? 3024। तो एलसीएम आपके पास 336 और 54 का कितना हो जाएगा? 3024। और ऐसे ही आप लोगों ने क्या कर लिया, एलसीएम फाइंड कर लिया। समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन बढ़िया तरीके से, पक्का। अब क्या बोल रहा है सर? बोल रहा है एचसीएफ इन दोनों नंबर का 15 है, अपने को एलसीएम फाइंड करना है। सर फिर से वही बात आ रही है, घुमा फिरा के सर फिर से वही बात आ रही है। सर एचसीएफ दिया ना इन दोनों नंबर का, मैंने बोला हाँ। तो लो सर हम लोग इसको ऐसे लिख रहे हैं, HCF of 45 and 105 is 15, we need to find LCM किसका? 45 एंड 105। क्वेश्चन मार्क लगा दिया सर ने, है ना। तो हम लोग फॉर्मूला तो हमेशा की तरह वही इस्तेमाल करेंगे, क्या, कौन सा, कि एलसीएम ऑफ ए और बी का इंटू एचसीएफ ऑफ ए और बी का बराबर प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। ठीक है, एलसीएम दो नंबर का अपने पास है ही नहीं, है ना। तो यहां पर हम लोग क्या लिखेंगे भैया, एलसीएम ऑफ 45 और 105 इंटू एचसीएफ ऑफ 45 और 105 is equals to product of two number 45 और 105। अब ध्यान से समझो, एचसीएफ 15 है क्या? हाँ है सर। तो लिखो 45 और 105 का, ठीक है, एचसीएफ है 15, ये लिख दिया भैया इधर, बराबर 45 इंटू 105। अब एलसीएम ऑफ 45 और 105 is equals to 45 into 105 upon 15। 15 three जा 45 हो जाए क्या? बिल्कुल होता है। तो सर एलसीएम कितना आ जाएगा हमारे पास 45 और 105 का? सर कितना आ जाएगा? 315। मैंने बोला वाह यार इतनी जल्दी कैलकुलेशन कैसे कर लिया? बोले सर देखो आपको बता रहा हूं सर, आप किसी को बताना मत। मैंने बोला ठीक है ठीक है, नहीं बताऊंगा। बोले सर 100 इंटू थ्री कितना होता है? मैंने बोला 300। बोले फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री हंड्रेड और फिफ्टीन, थ्री फिफ्टीन, है ना। समझ गए बात को? कब आया था देख लिया, जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। डब्बा ही टेढ़ा बन गया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है।
ले लिया क्या? ले लो एक बार जल्दी से, आगे बढ़े। ठीक है सर, बढ़ लेते। अब आगे क्या, अब आगे हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, करें। देखो हुआ कुछ? हाँ सर हुआ। क्या हुआ? बोले sir the HCF of two number A और B is 5 and their LCM is 200। अपने को प्रोडक्ट निकालना है सर ए और बी का। ए और बी का अपने को क्या करना है? प्रोडक्ट निकालना है। मैंने बोला ठीक है, मतलब फॉर्मूला तो सेम लगना है। बोले हाँ सर फॉर्मूला सेम लगना है, एलसीएम ऑफ ए और B into HCF of A और बी बराबर सर ए इंटू बी। उस हिसाब से एचसीएफ ऑफ टू नंबर में ए और बी का 5 है, है ना, गिवन है अपने को। क्या बोल रहा हूं मैं कि अपने को गिवन है, क्या गिवन है कि एचसीएफ ऑफ क्या क्या ए और बी कितना है 5, और उनका एलसीएम किनका, वही ए और बी का कितना है 200। अपने को प्रोडक्ट फाइंड करना है, मतलब अपने को ए इंटू बी फाइंड करना है, तो मतलब अपने को सिंपली ये फाइंड करना है। चलो करते हैं। लिखूं क्या लिखूं? एलसीएम ए और बी का कितना है 200। एक काम करता हूं इसी को, वो तो मैंने ऊपर आपको बताने के लिए समझाया था कि अपने को फॉर्मूला कौन सा यूज करना है, है ना। चलो एलसीएम ए और बी का कितना है 200 है। एचसीएफ ए और बी का कितना है, एचसीएफ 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 5 है। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर है ना, कितना हो जाएगा भैया ये हमारे पास 1000 हो जाएगा। कितना ज्यादा, कितना ज्यादा आसान। कब आया था? 2019 में। कितना ज्यादा आसान आया समझ में? मतलब ये रिलेशन बस मालूम होना चाहिए तो तो फिर हम धर देंगे भैया, तो तो फिर हम धर देंगे, कर लेंगे बढ़िया तरीके से।
एक बार स्क्रीनशॉट हो जाए क्या, तो हम आगे बढ़े, देख लो। चलो आगे बढ़े। थर्टीन क्वेश्चन को हमने कंप्लीट कर लिया। अब हमारे पास कौन सा क्वेश्चन है? फोर्टीन। फोर्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है? फोर्टीन क्वेश्चन बोल रहा है कि भैया given that HCF of this two number is four और एलसीएम क्या होगा इन्हीं दोनों नंबर का। तो मैंने फिर से वही बात आप लोगों को समझाई कि एलसीएम ए और बी का इंटू एचसीएफ ए और बी का बराबर ए और बी का प्रोडक्ट। ठीक है, यही चीजें चल रही हैं। चलाओ भैया। अब सर क्या है हमारे पास? सर अपने पास गिवन क्या क्या है? मैंने बोला भैया देखो गिवन तो ये है कि एचसीएफ दिया हुआ है अपने को। बोले सर किसका? मैंने बोला 96 और 404 का। कितना है? 4 है। एलसीएम निकालना है क्या? मैंने बोला हाँ एलसीएम निकालना है यार। किसका भैया? 96 और 404 का। कैसे काम करेंगे? मैंने बोला वैसे ही करेंगे। चलो करते हैं फिर। लिखता हूं एलसीएम ऑफ 96 और 404 इंटू एचसीएफ ऑफ 96 और 404 बराबर 96 इंटू 404। क्लियर हो रहा है बढ़िया तरीके से? पक्का बढ़ सकते हैं क्या आगे अपन? चलो बढ़ते हैं। अब जब एलसीएम के बारे में बात कर रहे हैं तो सर वो तो है ही नहीं ना, वो तो हमारे पास है ही नहीं, तो एलसीएम फाइंड करना है। हाँ लेकिन सर एक बात है कि अपने पास एचसीएफ है sir four is equals to sir 96 into four zero four. Sir ये जो फोर है, सर ये जो फोर है ये डिवाइड में आ जाएगा क्या? मैंने बोला बिल्कुल आ जाएगा। चलो ठीक है, अब जल्दी से आप लोग इसको सॉल्व करो, एक बार जल्दी से सॉल्व करो और मुझे बताओ जल्दी।
करा क्या कैलकुलेशन, कितना आया सर? देखो फोर वन जा फोर, जीरो फोर वन जा four. Sir one zero one into ninety six करना पड़ेगा, one zero one into ninety six करना पड़ेगा। करें क्या सर इधर? चलो करते हैं। One zero one into ninety six, ninety six one जा ninety six, ninety six zero ninety six, है ना। देखो बात को जरा ध्यान से समझो, नाइन्टी सिक्स वन जा नाइन्टी सिक्स, नाइन कैरी ओवर गया, नाइन्टी सिक्स जीरो जा जीरो और नाइन का नाइन, नाइन्टी सिक्स वन जा ninety six, nine six nine six आया। कितना आया? नाइन सिक्स नाइन सिक्स। और यही हो जाएगा आपका क्या, एलसीएम। बढ़िया तरीके से आया समझ में? चेक करो एक बार जल्दी से, स्क्रीनशॉट लो। हो गया, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्वेश्चन क्या है सर? सर इतना पुराना क्वेश्चन लेके आए हो क्या? मैंने बोला जो मिला वो ले आया, जो मिला वो ले आया। क्या बोल रहा है सर? बोल रहा है सर एलसीएम और एचसीएफ निकालो इनका by fundamental theorem of arithmetic. अब फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक क्या बोलता है? वो बोलता है कि कोई भी कंपोजिट नंबर को अपन उसके प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर में लिख सकते हैं। इधर लिख के देख लेते हैं। Find the LCM and HCF of 120 और 144 by fundamental theorem of arithmetic, है ना। तो fundamental theorem of arithmetic revise करवाने की जरूरत है क्या? नहीं सर। सर हमें मालूम है every composite number should be written in the form of क्या भैया, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर। ठीक है, कोई बात नहीं, मतलब रिवाइज करवाने की जरूरत नहीं है। तो सीधा काम करते हैं, 120 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करो और 144 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करो। 2 से ये जाएगा कितनी बार में 60, 2 से जाएगा कितनी बार में 30, 2 से जाएगा कितनी बार में 15, 3 से जाएगा 5 और 5 से जाएगा 1। 2 से जाएगा 72, 2 से जाएगा 36, 2 से जाएगा 18, 2 से जाएगा 9, 3 से जाएगा 3 और 3 से जाएगा 1। देख लो एक बार जल्दी से, देख लो एक बार जल्दी से। अरे क्या ही किया मैंने, 120 और 144 के प्राइम फैक्टर्स ही तो फाइंड किए। आसान काम है ना, पक्का ना, कर लोगे ना? ठीक है सर कर लेंगे। अब क्या लिखूं? लिखो prime factors of 120। क्या आया? 2 का क्यूब इंटू 3 इंटू 5। फिर लिखो प्राइम फैक्टर्स ऑफ 144, 2 का 2 टू द पावर 4 इंटू 3 का स्क्वायर, है ना? ठीक है सर, यहां पर कुछ गायब है क्या? मैंने बोला क्या गायब है भाई, बताओ बताओ बताओ। बोले सर मतलब दिख नहीं रहा है अच्छे से, टू ए टू ए थ्री ए थ्री ए फाइव नहीं है सर। मैंने बोला लो आ गया, ठीक है सर, 5 भी आपने ला दिया। अब सर एलसीएम फाइंड करते हैं। एलसीएम किस किस का फाइंड करना है अपने को? 120 और 144, क्योंकि एल का मतलब लोएस्ट होता है, पर अपने को क्या सोचना है? हाईएस्ट। अब सर 2 की पावर हाईएस्ट कहां पर है? एक तो यहां पर है, एक यहां पर है और एक यहां पर है। तो सर 2 टू द पावर 4 इंटू 3 का स्क्वायर इंटू 5, सर ये कितना हो जाएगा? फोर फोर जा सिक्सटीन इंटू नाइन इंटू फाइव। सर सिक्सटीन फाइव जा कितना होता है? एट्टी इंटू नाइन कितना हो जाएगा? सेवन ट्वेंटी। नाइन एट जा सेवेंटी टू और वो हो जाएगा आप लोगों के पास सेवन ट्वेंटी। एलसीएम आ गया, एचसीएफ फाइंड करेंगे, ठीक है। एक चीज तो निकाल दी जिसका नाम था एलसीएम। अब निकालते हैं एचसीएफ। किसका निकाल रहे हैं? 120 और 144 का। देखो एचसीएफ ही फाइंड करना है, एच का मतलब हाईएस्ट, पर सोचना है लोएस्ट। अब लोएस्ट का है, यहां पर लोएस्ट अगर देखा जाए तो 2 की पावर लोएस्ट यहां पर है, 3 की पावर लोएस्ट यहां पर है, 5 की पावर लोएस्ट यहां पर है, है ना? ठीक है ना। चलो तो 2 का क्यूब, येलो येलो वाले लेने हैं भैया, into three into five to the power zero, two two जा फोर टू जा एट मल्टीप्लाई बाय थ्री कितना आ जाएगा? 24। जल्दी से एक बार देख लो, एक बार जल्दी से देख लो, आया क्या? आ गया। अगर आ गया तो बहुत जल्दी तरीके से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। स्क्रीनशॉट भी ले लिया है ना, क्लियर हो गया।
ऐसा क्वेश्चन आया था कब? 2011 में। ठीक है बच्चों, चलो तो यहां पर हम लोगों ने अपने 15 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, आप लोगों को आज का सेशन कैसा लगा? कैसा लगा? बढ़िया लगा कि नहीं लगा? अरे बेहतरीन लगा सर। 15 क्वेश्चन कब खत्म हो गए पता ही नहीं चला। और सर 15 क्वेश्चन में जो मजा आया है, मतलब ऐसा लगा सर कि पूरा चैप्टर पढ़ लिया। पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद सर ऐसा लगा इन 15 क्वेश्चंस को करने के बाद कि सर आप कोई भी कहीं से भी पूछ ले, कोई भी कहीं से भी पूछ ले, बता दूंगा सर, पक्का बता दूंगा। तो बेटा यही तो काम है, यही तो काम है Magnet Brains का कि आपको 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन। ठीक है, अब बच्चों अगर मैं बात करूं हमारे कुछ टॉप कोर्सेज जो कि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, जो कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश करवाया जाता है। साथ ही साथ बच्चों अगर आप लोग हमारे वीडियो लेक्चर्स को देखना चाहते हैं तो वो बहुत ही एक अरेंज्ड मैनर में रखे हुए हैं आपके ही प्लेटफॉर्म Magnet Brains पे। तो आप लोग हमारी साइट भी विजिट कर सकते हैं, हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं और बच्चों आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। और अगर आपको हमारे ई बुक्स या E-Notes अवेल करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, तो आप लोग वहां से अवेल कर सकते हैं। आज के इस सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलता है नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह पढ़ाई करते रहें। Bye bye.